जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 और 6 जनवरी 2023 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों जानते हैं इस दौरान क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। तो बात करते हैं पहले 5 जनवरी 2023 पौष माह के शुक्ल पक्ष के गुरुवार दिन के बारे में। तो इस दौरान चतुर्दशी तिथि अगले दिन सुबह दो बजकर सोलह मिनट तक रहेगी, फिर पूर्णिमा तिथि शुरू हो जाएगी। शुक्ल योग सुबह सात बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा, इसके बाद ब्रह्म योग शुरू हो जाएगा। मृगशिरा नक्षत्र रात नौ बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा, फिर आर्द्रा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव धनु राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव मिथुन राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय दोपहर एक बजकर चवालीस मिनट से शाम तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। 5 जनवरी को गज केसरी योग होगा और इस दिन रवि योग का निर्माण भी होगा और चंद्रमा मिथुन राशि में विराजमान होगा। तो ऐसे में जो लोग बेरोजगार हैं, जॉब की तलाश में हैं, उन्हें इस दौरान कड़ी मेहनत करनी होगी तो अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। इस दौरान आपको अपने मित्रों का, प्रियजनों का, परिवार का भरपूर साथ मिलेगा। लेकिन इस दौरान कुछ चीजों को वैसा ही रहने दें जैसी थी। और इस दिन दोपहर का एक घंटे का समय यानी दोपहर दो बजे से तीन बजे के बीच का समय आपके लिए काफी लकी साबित होगा और इस दौरान आपका भाग्य आपका साथ देगा। साथ ही गज केसरी योग होगा, तो ऐसे में आप सभी सुखों को भोगने वाले होंगे। यदि आप नौकरी पेशे से जुड़े हुए हैं तो उच्च पद पर आसीन होंगे। वेतन वृद्धि की संभावना रहेगी। इस दौरान आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च होगा। वाद विवाद, भाषण कला में निपुण होंगे। नेतृत्व करने की क्षमता आपके अंदर होगी और आप अपनी बौद्धिक शक्ति के अनुसार धन दौलत, मान सम्मान प्राप्त करेंगे। आपकी सभी महत्वाकांक्षाएं पूरी होंगी।
आपकी दूरदृष्टि सोच आपको व्यापार और व्यवसाय के क्षेत्र में आगे ले जाने का कार्य करेगी। इस दौरान अपनी सूझबूझ से और साहस से कार्य क्षेत्र में अच्छे फल की प्राप्ति होगी। व्यवसाय और व्यापार में भी ऊंचे मुकाम हासिल होंगे। धन संबंधी सभी परेशानियां दूर होंगी और अच्छे फल की प्राप्ति होगी। इस दौरान खतरे मोल लेने की आपकी क्षमता के कारण आपको व्यवसायिक क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलने के योग बनेंगे। हो सकता है इस दौरान आपको बाहर जाने का मौका मिले और इस बदलाव से आप अपने व्यवसायिक सफलता के मार्ग पर आगे चल पड़ेंगे। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम करने की अपनी क्षमता का विकास करना होगा। इस दौरान आपकी कड़ी मेहनत और एक ही दिशा में किया गया कार्य बहुत बड़ी संख्या में धन अर्जित करा सकता है। तो ऐसे में अपने लक्ष्य पर केंद्रित होकर प्रयास करें, मेहनत करें, क्योंकि इस दौरान आपको मेहनत का फल अवश्य मिलेगा और इस दौरान आपको अपनी क्षमताओं को दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। यदि आप कहीं कार्यरत हैं तो वहां आपके साथी, आपके उच्च अधिकारी आपकी सराहना करेंगे, आपसे खुश होंगे और आपको निश्चित रूप से आर्थिक पुरस्कारों की प्राप्ति होगी, जो कि आपके उत्तम विचारों का प्रतिफल है। आप अपनी इस बौद्धिक संपदा को सुरक्षित रखने का प्रयास करें और इस दौरान आपके आर्थिक लाभ आपके प्रयासों पर निर्भर होंगे, तो इसलिए आलस्य बिल्कुल त्याग दें। साथ ही रवि योग के बनने से इस दौरान सूर्यदेव की कृपा दृष्टि भी आप पर बनी होगी। सूर्य आपकी ही राशि में विराजमान होंगे और यहां बुध भी विराजमान होंगे, तो आपकी लग्न भाव में बुधादित्य योग के बनने से यह समय छात्रों के लिए भी बेहद अनुकूल होगा। जो छात्र प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में जुटे हैं, उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। पढ़ाई में मन लगेगा और साथ ही एकाग्रता में वृद्धि होगी। इस राशि के जो लोग कारोबार यानी अपने कोई व्यापार और व्यवसाय से जुड़े हैं, उन्हें भी उन्नति के अवसर मिलेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति पहले से काफी बेहतर होगी। इस दौरान धार्मिक भावनाओं के चलते आप किसी तीर्थ स्थल की यात्रा करेंगे और किसी संत से कुछ दैवीय ज्ञान प्राप्त करेंगे। जिन लोगों को आप जानते हैं उनके जरिए आपको आमदनी के नए स्रोत भी मिलेंगे। साथ ही आपके पास धन अर्जित करने की क्षमता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होंगे। तो इस दौरान अच्छी घटनाएं घटित होंगी, लेकिन तनाव भी देंगी, जिसके चलते आप थकान और दुविधा भी महसूस कर सकते हैं।
तो ऐसे में जीवन साथी का भी पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा, दाम्पत्य जीवन मधुर होगा और एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। 6 जनवरी को सर्वार्थसिद्धि योग में पौष पूर्णिमा होगी और इस दिन शुक्रवार का दिन होगा। पौष पूर्णिमा के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने और दान करने का महत्व है। उसके बाद रात्रि के समय में चंद्रदेव और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। दिन में सत्यनारायण भगवान की कथा सुनी जाती है और उनकी पूजा करते हैं। पौष पूर्णिमा के दिन सर्वार्थसिद्धि योग के साथ तीन शुभ योग भी बन रहे हैं। तो ऐसे में सर्वार्थसिद्धि योग कार्यों में सफलता प्रदान कराने वाला होगा और इसके अलावा ब्रह्म योग और इंद्र योग भी बन रहा है। इन दोनों योगों को शुभ योग माना जाता है। 6 जनवरी को पौष पूर्णिमा के दिन भद्रा का साया है। इस दिन सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से भद्रा लग रही है, जो दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। हालांकि यह स्वर्ग की भद्रा है और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार स्वर्ग की भद्रा अशुभ नहीं होती है। तो ऐसे में माँ लक्ष्मी की कृपा से परिवार में सुख समृद्धि आएगी और उनकी कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। तो चंद्रमा यहां आपके सप्तम भाव में विराजमान होगा, जो शुक्र और बुध से संबंधित है। यहां शुक्र आपके धन भाव में विराजमान है और बुध आपके लग्न भाव में विराजमान है। तो ऐसे में सूर्य की किरणें सातवें भाव में बैठे चंद्रमा पर पड़ेंगी, जो कि सकारात्मक रूप से आपको प्रभावित करेंगी। तो ऐसे में चंद्रमा से संबंधित चीजें, रिश्तेदार, व्यापार आपके लिए लाभकारी होंगे, अच्छे परिणाम देने वाले होंगे। और इस दौरान शैक्षिक उपलब्धियों का लाभ उठाने का समय आपके पास होगा। धन कमाने के लिए अच्छे अवसर आपको मिलेंगे और आपका झुकाव अध्यात्म की ओर होगा। धर्म कर्म के कार्यों के प्रति आपका लगाव रहेगा। तो ये दोनों ही दिन आपके लिए बेहद खास होंगे और माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें।